तो चलिए कलास, TC Campus के इस YouTube चैनल पर आप सभी का स्वागत है Coding Decoding का जो पार्ट हम लोगों ने कल रोप किया था अपोजिट वर्ड तक, आज उसे आगे का पार्ट हम लेकर आए हैं तो उसी वीडियो कोंटिनू करते हुए Coding Decoding के सेकिन पार्ट में सबसे पहले अगर आप लोगों ने चैनल TC Campus के नाम से आपके पास अगर आप इसको सब्सक्राइब नहीं किया तो आप सब्सक्राइब कर लेजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आपको हमारी सारी वीडियो जो हो रेगुलर इंट्राट पर मिलती रहें तो चलिए गलास जैसे हम लोगों ने कल बात की थी कोडिंग डिकोडिंग में अपोजिट वर्ड से रिएडिड एक बार अपोजिट वर्ड का तो कंसेफ्ट था उसको फिर से समझते हैं रिपीट कर देता हूं जो बचसे कर नहीं थे अपोजिट वर्ड के रहें हम बात करें तो जब किसी भी दो एल्फा बैट्स की पोजिशन का समझ 27 हो जाए कितना हो जाए 27 तो वो एक दूसरे के अपोजिट कह रहाते हैं अपोजिट वर्ड में जो सबसे पहला एल्फा बैट का ए उसके अपोजिट क्या होगा Z B क posit Y C क posit X D क posit W E क posit V F क posit U G क posit T H क posit S I क posit R J क posit Q K क posit P L क posit O and m के opposite n यही सम्हारे पास opposite words थे और कल हम लोग ने opposite words related को start up questions किये थे बागे कोशिन हम साथ साथ करेंगे मगर coding decoding की जितनी भी types हैं वो सबी questions हमें बहुत discuss करेंगे और बाद में इन सब गा complete assignment होगा तो चलिए अभी हम opposite words से आगे जो हमारी next type आते है उसके according चलते हैं suppose किजिए अगर कोई आपसे कहे in any code language बाई किसी सांकेतिक भासा में in any code language hand is known as IBOE बाई किसी सांकेतिक भासा में hand को IBOE कहा जाता है find in the same code language silk is known as what बाई silk को क्या कहें तो देखिए कलास सबसे पहले हमको ये difference समझना भी difference है क्या hand को बोला गया glass IBOE कल मैंने आपको बताया था अपने first videos में coding recording इस फर्स वीडियो हम लोगों देखिए इसमें मैंने आपको बताया था कि वे coding decoding का अगर आपके पास कोई भी question आ जाए तो सबसे पहले हमको ये चेक करना भी कहीं हो सब ये दूसरे के opposite तो नहीं तो चलिए सबसे पहले वही चेक करते है class H जो है H का opposite क्या होता है मारे पास S वो इस पूरे उसमें नाम में कहीं पर भी नहीं यानिक ये तो sure हो गया कि भी hand में यहां पर किसी का कोई opposite नहीं है तो चलिए next देखते है H को कहा गया है I A को कहा गया है B N को कहा गया है O और D को कहा गया है E जो हमारे पास पुराने नाम था H उसको बोला गया है I यानिके पर उसने उस रियल पोजिशन से एक पोजिशन आगे आपको बताया है शेम A को भी एक पोजिशन आगे N से भी, N से भी इन सभी में उसने आपको एक पोजिशन आगे का बताया है यानिकि जो code language हमारे पास आई यह क्या है कि मैं उसने अपने सभी alphabets में एक एक position आगे किया हुआ है तो same S plus 1 करेंगे T, I plus 1 J, L plus 1 M and K plus 1 L तो हमारे पास answer क्या जाए अगरा T, J, M, L clear रहे हैं तक अब देखिए next question एक simple type तो यही थी आपके पास अब इसको भी थोड़ा change करके थोड़ा मोडिफाई करके अब इसका उज़ो action version है अगर मैं उसी की बात करूँ तो उस case में क्या होता देखते है In any code language healing is known as B, F, I, K, H, O, J find in the same code language bad time is known as worth चले गलास देखते हैं अब इसका solution क्या होता है उसने healing को क्या बोला है पहले ओ लिखते हैं देखिए B, F, I, K, H, O, J यहीं आया गलास अब देखिए उसने क्या कहा है A पलस वन, E पलस वन, H पलस वन यह तीनों ही जो हैं वो पलस वन है L जो है यह माइनस वन लिया है सेम G पलस वन, N पलस वन, I पलस वन यह वाले तीनों भी पलस वन हैं मगर क्रोस में तो देखिते हैं, बैड टाइम को क्या हो जाएगा D पलस वन, E, E पलस वन, F, B पलस वन, C E, F, C, यह जो T है यह माइनस वन, T माइनस वन, S E पलस वन, F, M पलस वन, N और I पलस वन, J E, F, C, S, F, N, J यह हमारे पास आंसर आजाएगा बैड टाइम के ग्रेर क्लास, तो नेक्स्ट कोशिन क्लास इन एनी कोड लेंग्वेज, इन एनी कोड लेंग्वेज, मदर इस नोन एज, O, R, T, M, E, H फाइं, इन दा सेम कोड लेंग्वेज, सिष्टर इस नोन एज, वर्ट तो जरी देखते हैं अब देखे ग्रास, उसने मदर को बोला है, O, R, T, M, E, H इस कोशिन को जरा ध्यान से लेखिएगा, जितने भी एलफाबेट मदर में थे, वो सारे ही एलफाबेट उस साइड हैं बस डिफ्रेंस ये कि उनकी पोजिशन सेम नहीं है जब इस साइड के सारे ही एलफाबेट, as it is उस साइड दिये हों, तो वहाँ पर से दोई केस बनते हैं या तो उनकी रेंडमली पोजिशन प्लेस किया होगा, या फिर किसी भी एलफाबेट को किसी भी ओर्डर में लगाया होगा ओर आपके पास इंक्रीजिंग भी हो सकता, वो ओर आपके पास डिक्रीजिंग भी फिर से उतारा हूं, जब इस side के सारे alphabet, as it is आपको उस side मिले, तो दो ही case बनते हैं class, या तो उन सब इस alphabets को randomly place किया है, भी कहीं पर इसे उठाया और उसको कहीं पर भी put कर दिया, या फिर उन सब को किसी ना किसी order में लगाया है, order आपका increasing भी हो सकता है, order आपका decreasing भी हो सक देखते हैं, तो चली देखते हैं, मदल सबसे पर दे लिया, O, फिर R, फिर T, फिर down I, M, फिर down I, E, और फिर से उपर चले गए, यानि कि randomly place value तो नहीं है, या कोई order है, बताइए क्या है, order होता तो या तो सारे increasing में ही रहते हैं, या फिर उसारे decreasing में ही रहते हैं, मगर अब कहीं पर value बड़ी है, कहीं पर जोट या देखते हैं, तो चली देखते हैं, इन सभी के ओपर number लिखे लो class, 1, 2, 3, 4, 5, 6, आपके पास जो total alphabets थे, कितने थे, 6, और आपने हर एक alphabets को एक position assign कर दी है, तो चली देखते हैं, सबसे पहले किस position का alphabets आया, second, फिर 6, 3, 1, 5, and 4, clear है, तो चलीए, यहाँ पर भी number of alphabets कितने है, 6, तो चलीए, यहाँ पर भी सबसे पहले क्या आजाएगा, I, 6 number पर क्या है, R, 3rd पे, S, 1st पे, S, फिर E, और last में, T, यहीं हमारे पास answer आजाएगा, clear है, अब देखिए, अगर मैं इसी question मों थोड़ा change करूं, माल दो, मैं यहाँ पर mother की वजाएगा आपको बोल देता, husband, in any code language, mother is known as this, find in the same code language, husband is known as what, तो class, यहाँ पर तो यह सारी जो एलफाबेट 7 सबको randomly place किया हुआ है, मगर यहाँ पर जो total number of alphabet 7 कितने है, 6, यहाँ पर total number of alphabet कितने है, 7, तो क्या यहाँ पर 6 alphabet और यहाँ पर 7 तो क्या आप लोग इंगो randomly place कर सकते हो, ऐसा नहीं हो सकता, अगर आपके पास number of alphabet same नहीं है, तो randomly placement का कोई case बन ही नहीं सकता, मैं इसको आपका एक example यहाँ दिलवाता हूँ, कल जब हम लोग opposite word का question कर रहे थे, तो हम लोगों ने a question किया था, भी OTLG को किसी code language में LGOT कहा जाता है, बताए उसी code language में house को क्या कहेंगी, कल हम लोगों ने opposite word में यह question किया था, तो उस दोरान हम लोगों ने जो इस console बताया था, class वो था SLFHV, कि वहीं यह सारे ही जो हैं वो एक दूसरे के opposite है, यहाँ पर 4, यहाँ पर 5, बस एक यही कारण था भी हम लोगों ने इसकी value को randomly place नहीं किया, कि वही last वाले दोनों गो उठागे पहले और पहले वाले दोनों गो last में, clear है, चलिए, इसके बाद एक question अब करते हैं, question बड़ा ही simple है, देखते हैं कौन कौन करते हैं, find in any code language, in any code language, mobile is known as B-E-I-L-M-O, find in the same code language, charger is known as what, एक किसी सांकेतिक भासा में, mobile को B-E-I-L-M-O कहा जाता है, बताइए उसी code language में charger को क्या कहेंगे, चलिए बताइए, जब आप लोगों ने इस चीज को चेक किया, तो आपने देखा भी यह सारे ही जो एलफा बैट्स हैं, वो एजटी जी सेट दिये हुए, अब माइन में एक सबसे पहले बात तो यही जाती है, किसा जिन को रैंडम ली प्लेस किया होगा, मगर आप उससे पहले जड़ा इस चीज को भी देखिए, मोबाइल के अंदर जो एल्फा बैट्स है वो छी है, और जो चार्जर है आपके पास उसमें 7 है, तो जब नंबर ओफ एल्फा बैट्स सेव नहीं है, तो कलास रैंडम ली प्लेस्मेंट का कोई कोशन बनता ही नहीं है, यह बात शूर है, मंगर आप यह देखिए भी इस वर्ड में और इन वर्ड में क्या कुछ डिफरेंस है, उन वर्ड को अरेंज किस सरीके से किया गया है, अब आप एबी सी डियने के जो आपके अल्फा बैट्स का ओडर है, अगर आप उस चीज को चेक करेंगे, तो अल्फा बैट्स में जो सबसे पहले अल्फा बैट आता है, इन सभी छे में से B, B के बात E, फिर I, फिर L, M and O, यहनी कि उसने इन सभी अल्फा बैट्स को एक इंक्रिजिंग ओडर में सेट किया हुआ है, तो चलिए, आप चांजर में भी सबसे पहले क्या आ जाएगा, A, C, E, G, H, R, R, नेक्ट कोशन करता है ग्लास, इन अने कोड लंवेज, इन अने कोड लंवेज, नेचर इस रिटन आज, नेचर इस रिटन आज, नेचर इस रिटन आज, U, H, W, X, Q, D, in any code language, नेचर इस रिटन आज, U, H, W, X, Q, D, find, in the same code language, एक्टर इस रिटन आज, वर्ट, मैं आपको मोगा देता हूँ, 15 सेकिंड से आपके पास जल्दी से बताईगा, चलिए, In any code language, नेचर इस रिटन आज, U, H, W, X, Q, D, find, in the same code language, एक्टर से रिटन आज, वर्ट, वर्ट, किसी सांगेतिक भासा में, नेचर को ये कहा जाता है, बताईए, उसी सांगेतिक भासा में, एक्टर्स को क्या कढ़ेंगे, 15 सेकिंड, टाइम अप हो चुका है, चलिए, देखते हैं, क्या आशुरा आया है, N, A, T, U, R, E, तो क्लास इसमें नेचर को बोला गया है, U, H, W, X, Q, D, दो-दो के पेर बनाकर वैल्यूज को सिफ्ट किया गया है, ये कि, R प्लस त्री, E प्लस त्री, T प्लस त्री, U प्लस त्री, N प्लस त्री, and A प्लस त्री, clear है, यानि कि, जो लाश्ट वाले दो है, R, E, इन सब को उठा कर, पहले लिया इन दोनों वैल्यूज को, और दोनों में प्लस त्री में कर दिया है, जो सेकिंड वाला पेर है, T, U का, उसको as it is बीच में ही रखा गया है, प्लस त्री किया गया है, जो पहले वाली दोनों वैल्यूज है, N और A, उन में प्लस त्री करके, उन सब को लाश्ट में ले आए हैं, यह आपके पास third pair, clear है, तो same case, A, C, T, O, R, S, एक्टर्स का रहेगा, इन दोनों वैल्यूज में प्लस त्री कर देंगे, R प्लस त्री, U, S प्लस त्री, V, R प्लस त्री, U, S प्लस त्री, V, T प्लस त्री, W, O प्लस त्री, R, A प्लस त्री, D, C प्लस त्री, F, कदिरे ग्लास तो हमारे पसांसर आजाएगा U V W R D F Next question class In any code language In any code language Bombay is written as In any code language Bombay is written as O V Y O V Y Find in the same code language Find in the same code language Indian is known as what and Indians is known as what किसी code language में Bombay को O V Y O V Y कहा जाता है बताईए उसी code language में Indian को क्या कहेंगे और Indians को क्या कहेंगे अगर class मैं इस question की बात करूँ तो यहाँ पर हमारे पास जो number of alphabets है तो total number of alphabets हमारे पास 6 है उसने क्या क्या है यहाँ पर देखते हैं Bombay के अंदर से उसने पहला alphabets जो आपके पास था B उसको drop कर दिया O को ले लिया N को drop कर दिया B को लिया A को drop कर दिया Y को लिया और हमारे पास जो एक word आया वो आया O B Y मगर यहाँ पर problem कहा पर generate होई problem generate होई कि Bombay को उसने बोला था O B Y और लाश में फिर से क्या आया होई O B Y मगर इन 6 alphabets में से हमारे पास जो आंसर आया था वोई 3 ही थे जब उसने आपर Y को लिया तो आपके पास जो number of alphabets थे उस सारे खतम हो गए थे और जब number of alphabets खतम हो जाए तो प्रोसेस दोबारा से repeat हो जादे तो उसने फिर से क्या किया Y को लेने के बाद B को drop कर दिया और O को लिया M को drop कर दिया फिर से B को लिया A को drop कर दिया और फिर से Y को लिया और हमारे पास आंसर क्या बन गया O B Y and O B Y Same process इंडियन के अंदर I को drop किया N लिया D को drop किया I लिया A को drop किया N लिया अब अगर N ले लिया है आगे कोई alphabet नहीं है मगर यहाँ पर तो हमारे पास number of alphabet 6 है हमारे पास I 3 है तो process फिर से repeat हो जाएगा और हमारे पास आंसर बन जाएगा N I N clear है मगर यहाँ पर इस question के अंदर यह चीज़ रिपिट नहीं होगी उस चीज़ को ध्यान से देखना यहाँ पर I को drop करके N लिया D को drop करके I लिया A को drop करके N लिया और अब उसने S को drop कर दिया याद रहे यहाँ पर आपने N को लिया था और यहाँ पर हम लोग ने S को drop किया है जो की last है जो value drop करने की थी हम उसको drop कर चुके हैं अब हमको क्या इंटर करना है I तो यहाँ से क्या आजाएगा I अब N को drop करेंगे और क्या आजाएगा D फिर I को drop करेंगे और क्या आजाएगा A और एन कोड रोब करने बाद के आजाएगा एस तो हमारे पास जो आंसोद बनेगा वो आजाएगा निनी दास के नाम से next question with us in any code language Kalcata is written as seven three 16 five twenty five twenty-two twenty-four and three find in the same code language मदूरई is written as word ये coding decoding के अंदर लास नंबर coding का question है उसको देखते हैं c के value हमारे पास होती है 3 उसने हमको दिया है 7 यान के value प्लस 4 a के value होती है 1 उसने हमको दिया है 3 यानिके प्लस 2 l के value 12 दिया है 16 यान के प्लस 4 c के value 3 दिया है 5 प्लस टूप फिर प्लस फोर प्लस उप प्लस प्लस फोर यहनद गील शीज़ी चली हो तो चली देखता है n की वैल्यू ओती है 13 13 प्लस 4 17 एक की वैल्यू होती है 1 1ositytake 1 lagiiden 1 plus 2 3D लिए ओती है 4 4 4 प्लास fy 8D yes you का वैलियू होती है क achei 20 2021 21 plus 2, 23 18 plus 4, 22 1 plus 2, 3 9 plus 4 13, यह हमारे पास आणस्व आजाएगा यही नहीं हमारे पास आणस्व आजाएगा यही हमारे पास आणस्व आजाएगा यही हमारे आजाएगा clear class next question in any code language in any code language pocket is written as 7 6 3 2 5 2 clear find in the same code language find in the same code language monkey is written as word देखते हैं सभी को पता है अगर आश p की value होती है 16 कितनी होती है 16 उसने आपको value दी है 7 यनि कि उसने जो ये double digits में आपके पास value थी 10th place में उसने उन दोनों value को add कर दिया आपके पास जो value आई हो क्या बन गई 7 same O की जो value आपके पास थी वो थी 15 उसने यापर 1 और 5 दोनों को add कर दिया तो value कितनी बनी 6 K की value होती है 11 तो 1 प्लस 1 कितना हुआ 2 C को इसलिए ने लिखा गए आपके पास E के लिए भी 5 होती है और T की जो value आपके पास होती है वो होती है 20 तो 2 प्लस 0 इक्वोल टू तो गराश 7 6 3 2 5 2 यह आपका answer आया pocket के लिए मगर हम उसने हम से पूछा क्या था monkey के लिए value बतानी है तो अगर मैं बात करूँ M की M की value होती है 13 तो 1 प्लस 3 कितना हो गया 4 तो यहां पर आगया 4 O के लिए value हमारे पास है 6 N की value होती है 14 और 1 प्लस 4 करें तो class value बन जाएगी 5 K की value होती है 11 तो वो हो जाएगी 2 E की value हमारे पास होती है 5 और Y की value हो होती है 25 तो 2 प्लस 5 जो इक्वल होगे तो प्लस कितने हो जाएगी 7 और यही हमारे पास आप साम सुला जाएगा 4, 6, 5, 2, 5, 7 तो next question एकलास In any code language In any code language Aabra का Dabra Aabra का Dabra Is known as 1291-3141291 Find in the same code language Find in the same code language Hocus Pocus is known as Find in the same code language Hocus Pocus is known as So, देखते हैं A को बोला गया है कलास 1 B को बोला गया है 2 R को बोला गया है 9 अब कलास अगर मैं यहां से बात करूं R की value की कि भी R को 9 बोला गया है तो यहां पर इस 9 के दो option बनते हैं या तो आप लोग यहां से यह चेक करें भी R की value 18 होती है इसका half कर दिया तो 9 आ जाएगा या फिर जो R की value आपके पास 18 आई है उन दोनों values को आप add कर देते हो तब आपके पास 9 आता है आप दोनों में से कौन सी value बेंड करेगा आपके options पर हो सकता है भी OVC के base पर हो मगर जब हम लोगों ने यहां पर यह चेक किया कि भी R की value 18 नाई है तो process तो दोनों की same है हो सकता है भी दोनों में इसका half किया हो या हो सकता है भी दोनों sorry different digits को add कर दिया गया हो तो focus focus के अनुसाल जो भी आपके पास options होंगे options में values की step से दी गई है उसी according आपका आपका अंसर सेट होगा X के लिए value क्या है 8 O की value 15 होती है 1 प्लस 5 कितना हो जाएगा 6 O की value जो के हमारे पास 15 होती थी इन दोनों different digits को add कर दिया गया है हमारे पास result आया 6 C के लिए value है 3 U की value जो 21 होती है तो 2 प्लस 1 इक्वल टू 3 अब देखे गलाज यहाँ पर S की value है 19 तो जब आप यहाँ पर 1 प्लस 9 करेंगे तो 10 आजाएगा और अगर ऐसा है कि आपको दिया ही उस जगह पर 1 है तो इन दोनों को भी add कर देंगे तो वहाँ पर एक ही option बनता है कि जितने भी value है आपके पास जो भी double digits में है उन सब को add करके आपको unit place में लेकर ही आना है चाहिए आपको add कितनी बार भी करना पड़े doesn't matter और otherwise आप डारेक्ट भी लिख सकते हैं 10 P की value होती है 16 1 प्लस 6, 7 1 से 6, C की value 3, U की value 3 हो जाएगी 2 प्रस 1 और S की value फिर से 10 हो जाएगी पर हमारे पास यह यह आन सुरा जाएगा Ocus Pocus के लिए तो next question करते है class In any code language chair is known as 53269 In any code language chair is known as 53269 and is written as 781 find in the same code language find in the same code language India is known as what and China is known as what अब देखे class हर एक alphabet के लिए particular value दी हुई है किसी भी alphabet की value जो एक आसाइम करते गई है वो आगे कहीं पर भी repeat नहीं हुई I के लिए क्या word sorry I के लिए क्या number आया है 6 N के लिए 8 D के लिए 1 I के लिए 6 और A के लिए 2 तो यहां से इंडिया की value क्या हुई 681 62 चाइना के लिए C और H की value है गलास 53 I की value 6 N की value 8 और A की value 2 यह है मारे पास आम सुलागे गलास इंडिया की value हुजा है की 681 62 और चाइना की value हुजा है की 536 8 इसका next question गलास In any code language He is written as 30 She is written as 68 Find in the same code language And is written as what 30 C की value 68 और A की लिए उसने पूछा है जब भी करास बात number coding की होती है तो हमेशा एक बात याद रखें साम दाम दंड भे जो भी अपना सकते हो अपना लो कोई समस्या नहीं है Reasoning के अंदर हमको मतलब सिर्फ होसे हमारी value से है अगर ही के लिए value 30 आई है और C के लिए 68 आई है तो दोनों का जो operations है तोनों जो भी operations लगेंगे वो सब कुछ सेम होने चाहिए operations in the sense ही की value 30 बताने के लिए 30 value निकालने के लिए आप plus minus multiply divide square cube कुछ भी कर सकते हो हो सकते है या आपको कहीं पर double operation भी use करना पड़े या पहले किसी value की multiply कर रहे हो फिर कोई value प्रस कर रहे हो या पिर पहले प्रस करके फिर से multiply कर रहे हो तो उन सब चीजों से कोई difference नहीं आता जो भी rule इसमें लगाए जो भी operations आपने इसमें लगाए है वही same operations आपको इसमें लगाने होंगे और वही same इसमें लगेंगे तब जा कि आपका answer होगा तो चलिए देखते है ही की value है 30 अगर मैं यहाँ से इस value को बताओं h के लिए value होती है 8 और e के लिए value होती है 5 इन दोनों को add कर दिया अगर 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 इतनी आई 13 13 को double किया 26 plus 4 हमारे पास value आगी 30 same case c के लिए 19 plus 8 plus 5 equal to 32 into 2 64 plus 4 अंसर क्या आजाएगा 68 same e के लिए जो value हमारे पास है 5 plus 14 plus 4 equal to 23 into 2 plus 4 और हमारे पास जो आंसर एकटास वो कितना आजाएगा 50 तो end के लिए जो value आई है कितना आगई 50 और यही हमारा आंसर चेक है इस से little questions और भी हैं मैं आपको बताता हूं find if in any code language in any code language sun is written as 27 sun is written as 27 find in the same code language earth is written as what और उसने आपके पास आंसर दिये हैं 18 26 34 42 none of these बताइए ग्लास तो देखते हैं अब अगर मैं यहां से एस sun की value की बात करो हूं इस की value होती है 19 पलस u की value होती है 21 पलस n की value होती है 14 तोटल होगा अगर आस 54 अगर आप उसका half कर देते हो तो आपके पास value कितने आ जाएगी 27 उसने आपका क्या किया कि वही सभी value उसको add कर दिया और add करने के वाद उसको half कर दिया तो हमारे पास 27 आ गया तो अब आगे देखते हैं अर्थ के लिए value क्या बनती है e a r t h e की value 5 a की एक आर की 18 t के लिए 20 h के लिए 8 टोटल होगा गरास 52 और उसका half कर होगे तो answer आजाएगा 26 तो हमारा answer भी क्या आजाएगा 26 ठीक है? मगर वो आपको confuse करने के लिए ऐसा ही question देता है question में कहता है in any code language sun is written as 27 find in the same code language earth is known as world clear? अब देखते हैं उसमें आपको option दिये है 81, 82, 83 and 84 ये चार आपके options हैं अब देखते हैं S, U, N जो sun है sun की value होती है 19 मगर 19 का जो opposite है उसकी value आई 8 U की value होती है 21 21 का जो opposite है उसकी value आई 6 N की value होती है 14 और 14 का जो opposite है class उसकी value आई 13 और जब आपने इन सभी values को add कर दिया तो आपके पास आंसर आया 20 7, N के sum of opposite values तो चलिए अब देखते हैं यहां से E, A, R, T और H E की value होती है 5 और उसके opposite की value होती है class 22 E की value होती है 1 और उसके opposite की value 26 R की value होती है 18 और उसके opposite की value 9 T की value होती है 20 उसके opposite की value होगी 7 H के value होती है 8 और उसके opposite के value हो भी 19 clear है जब आप इन सभी values को add कर देते हैं 22 प्रस 26 48 प्रस 9 57 प्रस 7 64 प्रस 19 83 तो गलास हमारे पास हैंपर आंसर क्या जाएगा 83 और अगर कोई इसका solution पूर से तो गलास simple से बाग sum of opposite values sum of opposite values प्रस कोशन करते हैं क्लास अपना कोशन है in any code language son is known as 18 family is known as 11 find in the same code language ehostal is known as word so देखते हैं तू बदले find in the same code language ehostal is known as word तो देखिए गलास जो sun है sun अभी last question में हम लोगों ने जब question शोल किये थे तो वहाँ पर sun की value अगलास वह हमारे पास 54 आया था पास क्या आ गया 18 यानिकि total value को total number of alphabet से divide कर देना है और अमारे पास उसकी value आ जाएगी जैसे sun की value कितने आई 18 सेम जब आप family का total करोगे f a m आई एल वाई तो इसका total गलास 66 आएगा f की value 6 a की value 1 6 और 1 7 13 20 29 29 12 41 41 45 66 और जो total number of alphabet हमारे पास है कितने है 6 तो इसको इस value से divide कर देंगे तो हमारे पास क्या आ गया गलास लिया गों clear है same जो e hostal value हमारे पास है इस value को total करते हैं चलिए 5 और 8 तेरा तेरा और 15 अठाइस अठाइस और 97 47 पलस 20 67 पलस 5 72 पलस 12 84 तो हमारे पास तो value आई कितने आई 84 और यह होस्टनल के अंतर तो total number of alphabet हमारे गलास वह कितने 7 तो इसको जब 7 से डिवाइड करेंगे तो हमारे पास value कितने आज आएगी 12 तो यहां से की यहां से डिवाइड इसको नोट कर दीजी फिर आगे चलते हैं नेक्स्ट कोर्शन है क्लास इन एन्य कोड लेंग्वेज एक्वल टू वन पी एके पाक इक्वल टू 784 फाइंड इन दा सेम कोड लेंग्वेज आई एन डी इस नोन आज वर्ट तो चली इसको देखते हैं एकी वैल्यू होती है क्लास वन और उसकी पार चाहिए कितनी भी होजाई ड़ेंट मेंटर वैल्यू नहीं रहेगी यानिकि उसका स्क्वेर कर दिया वन अगर मैं बात करूं प, A, K 16 और एक, 17, 17 और ग्यारह, 18 यानिकि इन सब वैल्यूस को ऐड़ कर दिया इस विश्वेज साब को करके बताता हूँ P, A, K A की वैल्यू 16, A की वैल्यू 1, K की वैल्यू 11 जब आपने इन सब 8 ओडन कर दिया कितना आ गया 28 और 28 का स्वेर करोगे तो 784 clear same जब बात इंडिया की आई ind i की value होती है 9 n की value होती है 14 और d की value होती है 4 clear तो 9 plus 14 23 plus 4 27 और जब आप लोग class 27 का square करेंगे तो value आजाएगी 729 और यह मारे पास आमसूर आजाएगा 729 यह question था class square related same question हो सकता आपके पास q related भी आजाएगा चले देखते हैं question है in any code language a is known as 1 a equal to 1 cab c a b cab equal to 216 find in the same code language geo is known as what और आपके पास option है 25,000 26,000 27,000 28,000 clear है तो जैसे मैंने आपको बताया था जब भी बात a के लिए हो एक ही जो place value है वो है one और one की power up साही कितने भी कर लिए ही doesn't matter value same रहेगी one तो करास यहां पर a और उस value का हम लोगोने cube कर दिया तो हमारे पास value आई one कैब c की value होती है 3, a की value 1 और b की value 2 तो total हो गया 6 और 6 का cube जब हम लोगोने किया तो कलास हमारे पास value आई 216 same case जब हम लोग geo की value करेंगे तो j की value होती है 10, e की value होती है 5, o की value होती है 15, total हो गया कलास 30 और जब हम 30 का cube करेंगे तो हमारे पास value आई 27,000 और यह हमारा answer रहेगा clear class तो अभी तक हम लोग जो question के थे वो simple question और number coding के थे इससे next class में हम लोग जो question करेंगे वह आपके mix कि मिवां